पार्लर में जाकर फेशियल सभी कराते हैं, लेकिन क्या आपने घर पे एलोवेरा से फेशियल किया है? किया होगा तो उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिला होगा। आज मेरे बताए हुए तरीके से आप घर पे फेशियल कर लेती हैं तो आपके चेहरे पे इतना खूबसूरत निखार आएगा, इतना आपका स्किन glow करेगा कि मतलब आप पार्लर जाएंगी ही नहीं फेशियल कराने के लिए। आज के इस वीडियो में आप लोग को दो स्टेप वाला फेशियल बता रही हूँ, जो कि विंटर के लिए काफ़ी अच्छा है। इस फेशियल को आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल के साथ भी कर सकते हैं, या तो आपके घर में प्लांट है तो प्लांट वाला एलोवेरा से भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ, प्लांट वाला एलोवेरा से करते हैं तो इसका रिजल्ट आपके फेस पे कई गुना अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल होता है। कुदरत ने इसे हमें गिफ्ट में दिया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे हमें अपने फेस पे लगाना चाहिए। अक्सर 30 के बाद फेस पे बहुत ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम देखने को मिलता है और 30 के बाद इस तरह का फेशियल हमें वीक में एक बार ज़रूर करना चाहिए, जो स्किन को टाइट बनाकर रखता है और फेस पे काले दाग धब्बे नहीं होने देता है। तो इस फेशियल को आपको किस तरीके से करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप आप लोग को दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। आपका जो पार्लर का खर्चा है वो बच जाएगा, पार्लर जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खास करके फेशियल कराने के लिए। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं स्क्रब। बहुत सारे लोगों के घर में प्लांट वाला एलोवेरा होता है, लेकिन सही यूज उनको नहीं पता होता है किस तरीके से वो अपने फेस पे लगाएं। बहुत सारे लोग लगाते भी हैं, लेकिन फेस पे बहुत ज़्यादा नुकसान कर देता है, सूट नहीं करता है। अक्सर ये सभी के साथ प्रॉब्लम होता है, लेकिन अगर सही तरीके से आप फ्रेश एलोवेरा का यूज करेंगे तो वो कोई भी स्किन प्रॉब्लम आपके फेस पे नहीं दिखेगा। तो सबसे पहले स्टेप में हम जो स्क्रब बना रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा आपको एलोवेरा का लीव ले लेना है। जितना मैं एलोवेरा ली थी उसमें से दो पार्ट मैं कर ली हूँ, क्योंकि एक पार्ट से हम स्क्रब बनाएंगे और दूसरे पार्ट से फेस पैक। तो स्क्रब बनाने के लिए आपको इस पे एक चम्मच चीनी डाल देना है। इस पे आप थोड़ा सा चीनी डाल दीजिएगा और सिर्फ तीन से चार बूंद आपको इसमें ऐड कर देना है नींबू का रस। नींबू का रस टोटल ऑप्शनल है। अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बा है या तो पुराना झाइयाँ है तो आप इसमें डालिएगा, अदरवाइज आप इसे स्किप कर सकती हैं। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा एलोवेरा में एक चम्मच चीनी ऐड किए थे और चार से पाँच बूंद इसमें हम नींबू का रस इसे रख देते हैं हम साइड में, ताकि चीनी का दाना भी थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। अब दूसरा स्टेप में हम बना लेते हैं फेस पैक। तो उसके लिए दोनों तरफ का साइड का कांटा हटा दीजिएगा और ऊपर का जो छिलका होता है उसे भी हटा लीजिएगा। एक बार इस फेशियल को आप कर लीजिए, विंटर के लिए बहुत अच्छा ये फेशियल है और ऑल स्किन टाइप वाले इसे अपने फेस पे कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस फेस पैक को हम बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए आपको इसके अंदर जितना भी जेल है सारा स्पून की सहायता से निकाल लेना है। एलोवेरा जेल निकालने का सबसे आसान और इजी तरीका आप लोग को दिखा रही हूँ। एक से दो मिनट में इसका जेल निकल जाता है। इस तरीके से चाकू से आराम से निकल जाता है, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना है। ये थोड़ा सा मतलब कि बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होता है, उतना आराम से इसका जेल निकलता नहीं है, तो इसीलिए हम इसे अपने फेस पे लगाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा ताम झाम वाला होता है।
पर यकीन मानिए ये आपके चेहरे पे जो मैजिक कर सकता है उतना आप सोच ही नहीं सकती, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है। मार्केट वाला जो एलोवेरा जेल होता है उसमें कुछ ना कुछ मिलावटी तो ज़रूर होता है, पर ये बिल्कुल नेचुरल है और ये हमारे स्किन को खूबसूरत बनाने में मदद करता है, चेहरे के काले दाग धब्बे को हटाने में मदद करता है, झुर्रियाँ को हटाता है। फेस पे अगर बड़े-बड़े गड्ढे हैं, ओपन पोर्स की समस्या बहुत ज़्यादा है तो उसको भी वो टाइट करता है, जो बड़े गड्ढे हैं उसे छोटा करता है। मतलब हर तरीके से ये हमारे स्किन के लिए अमृत है, चाहे आपके फेस पे जो भी स्किन प्रॉब्लम है। हम यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच एलोवेरा जेल निकाल लिए थे और एक चम्मच इसमें हम ऐड किए हैं बेसन, सिंपल जो चने का दाल का बेसन होता है, एक चम्मच बेसन डाल दीजिएगा और आधा चम्मच आपको इसमें ऐड कर देना है शहद, जो हमारी स्किन को मुलायम बना करके रखेगा। और सिर्फ चार से पाँच बूंद आपको इसमें डाल देना है नींबू का रस। जैसे कि मैं शुरू में ही बोली हूँ कि नींबू का रस टोटल ऑप्शनल है। इस फेशियल को मेरे बताए हुए तरीके से एक बार आप करिएगा, आप खुद हैरान हो जाएंगी। कमेंट बॉक्स में आकर आप thank you ज़रूर बोलेंगी कि आपने पहले क्यों नहीं बताया। अब इन सभी को स्पून से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं इतना आराम से मिक्स नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम देके पेशेंस रख के मिक्स करेंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। वैसे तो फेशियल का चार स्टेप होता है। सबसे पहले क्लींजर होता है, स्क्रब होता है, उसके बाद से मसाज होता है, उसके बाद फेस पैक लगाया जाता है। लेकिन ये दोनों स्टेप का फेशियल आपके चेहरे पे जो मैजिक ला सकता है, वो चार स्टेप का फेशियल उतना अच्छा काम नहीं करता है, उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देता है। सिर्फ आप एक बार मेरे बताए हुए तरीके से करके देखिएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरा हाथ है कितना ज़्यादा डल दिख रहा है। फ्रेंड, विंटर में इस तरीके से हाथ और पैर हो जाता है, चाहे हम कितना भी केयर कर लें, लेकिन विंटर में स्किन सांवला पड़ जाता है, बहुत ज़्यादा काला दिखने लगता है। तो रिजल्ट आप लोग के सामने है कैसा दिख रहा है, पूरी तरह से काला ही पड़ गया है। तो इसी पे हम रिजल्ट आप लोग को दिखाने वाले हैं। वीडियो पर बने रहिएगा, कहीं जाइएगा मत, क्योंकि महीने में एक बार हम पार्लर जाकर फेशियल ज़रूर कराते हैं और बहुत सारा पैसा भी लगता है, टाइम भी देना पड़ता है। लेकिन फेशियल का सही स्टेप अगर हमें पता चल जाए तो फिर हम घर पे भी कर सकते हैं, सारा पैसा भी बचेगा, टाइम भी बचेगा और स्किन भी हमारा ख़राब नहीं होगा। जो पार्लर का फेशियल होता है उसका निखार आपको चौबीस घंटे के बाद देखने को मिलता है, लेकिन इस फेशियल से आपके चेहरे पे इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये नेचुरल है, बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए आपके फेस पे बहुत अच्छा काम भी करेगा और स्किन को टाइट भी करेगा, खूबसूरत भी बनाएगा। तो अच्छे से हम स्क्रब कर रहे हैं। जो चीनी वाला स्क्रब था उसे लेकर अच्छे से प्रेशर देते हुए मसाज करिएगा। इसे आप फेस पे भी कर सकती हैं, ठीक है, फेस पे भी करिएगा, बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा।
अच्छे से मसाज करने पे थोड़ा सा आपका स्किन रेड हो जाएगा, पर कोई बात नहीं। तो अब हम स्किन को नहीं धुलेंगे, इसी के ऊपर हम पैक को लगाने वाले हैं। लेकिन स्क्रब करने के बाद एक से दो मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा ताकि वो सूख जाए थोड़ा सा, ठीक है। अब जो ये पैक हम बना करके रखे हैं, इसी पर हम इस पैक को लगा करके छोड़ेंगे कम से कम बीस मिनट के लिए। बीस मिनट के लिए छोड़िएगा ज़रूर, अगर जल्दबाजी करेंगे तो फिर उतना अच्छा रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। तो थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, पेशेंस रखिएगा और वीक में एक ही बार तो आपको इस फेशियल को करना है। अलग से आपको कोई भी फेशियल या तो अलग से कोई भी ट्रीटमेंट आपको अपने फेस पे कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस फेशियल को आप कर लेती हैं तो अगर आप चालीस पार कर चुकी हैं तो आपके फेस पे जो झुर्रियाँ प्रॉब्लम है, झुर्रियाँ दिख रहा है, वो भी ख़त्म हो जाएगा और चेहरे पे जो ब्राउन स्पॉट है वो भी धीरे धीरे लाइट होने लगेगा अगर महीने में आप चार बार इस फेशियल को कर लेती हैं तो। ये जो पैक है आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा मतलब देखने में। इसे हम लगाकर छोड़ने वाले हैं बीस मिनट के लिए, क्योंकि फ्रेश एलोवेरा में हम कुछ भी मिक्स करते हैं तो उतना अच्छा से वो मिक्स नहीं होता है। तो इसे हम ऐसे लगाकर छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद फाइनल रिजल्ट आप लोग को आगे वीडियो में दिखाने वाली हूँ। चाहे आप इसे अपने फेस पे कर रहे हैं, हाथ पैर पे, टाइम ज़रूर दीजिएगा। तो लो जी, आप लोग फाइनल रिजल्ट देख सकते हैं। मतलब यही हाथ मेरा कितना ज़्यादा डल दिख रहा था, पूरी तरह से काला पड़ गया था, लेकिन इंस्टेंट रिजल्ट आप लोग को मैं दिखा रही हूँ। अभी मैं जस्ट हाथ को धुल करके आई हूँ, पानी ऐसे ही लगा है, रिजल्ट आप लोग के सामने है। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि इसे ट्राई करिएगा, इस फेशियल को एक बार मेरे बताए हुए तरीके से करिएगा, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।